नहीं सर मैं जब भी इंडिया के लिए बोलिंग करता हूँ तो बहुत कुरूशिल स्टेजिस पे बोलिंग करता हूँ चाहे नया बॉल हो या इड्ली खागे जाते होगा माताल। नहीं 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 कवे भी सिचुएशन टफ होती है तो मेरे को सिचुएशन में बोलिंग करनी होती है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जब मैं टीम की मदद कर पाता हूँ और कोई भी टफ सिचुएशन से मैच अगर निकाल पाता हूँ तो मुझे बहुत confidence मिलता है और आगे जाते वए भी वो मैं confidence को carry करता हूँ और especially ये tournament में बहुत सारी situations ऐसी आई जह मुझे tough overs डालनी थी और मैं टीम को help कर पाया और मैं जिता पाया जितना मैंने cricket को देखा है हमेशा देखा कि 90 के बाद कितना ही victory का mood हो सब कुछ हो फिर भी जो batsman होता है वो थोड़ा serious हो जाता है 90 के बाद वो वैसा ही last over हो हार जीत एक बॉल के साहरे हो तो कितना बड़ा तना होता होगा ऐसे मैं उन्त सबाए कैसे आप समालते हैं अपने आपको गर मैं सोचूँगा कि हार जाएंगे या मैं को मैच में कुछ extra करना है तो मैं शायद गलती कर दूँगा या nervous हो जाऊँगा या crowd को देखूँ या nervous होनके दूसरे लोगों को देखूँ तो शायद मेरे से गलती हो सकती है तो मैं उस टाइम फोकस करता हूँ अपने आपके बारे में सोचूँ कि मैं क्या कर सकता हूँ और जब मैंने पहले अच्छा किया है तो मैंने क्या किया है जब मैंने टीम को help कर पाया हूँ तो वो सब चीजे याद करने की कोशिश करता हूँ कि अच्छे दिन में मैंने टीम को कैसे हल्प किया है तो वो सब चीजे याद करके अपना बेस्ट देने की कोशिश करता हूँ लेकिन ये तो बड़ा तनाव रहता होगा, यार, पराउट है के विना दिन उसके निकलता नहीं है, नहीं सर, वेस्ट इंडीस में तो इडली पराटे कुछ भी नहीं मिल रहे थे, जो मिल रहे थे, उससे ही काम चला रहे थे हम लोग, पर बहुत अच्छा सिनारियो रहा, बह यससे बेटर फीलिंग मेंने आज थे एक्सपिरेंस ही नहीं की भग बड़िया की आपने जेगे, ये प्राइट करताओ, जरम अब करता हूँ